Network, जिसकी मदद से हम लोकली अपनी किसी भी डिवाइस को एक्सेस कर सकते हैं, जैसे कि N A S server, network printer, laptop, desktop या Raspberry Pi जैसी डिवाइस पर चल रही कोई सर्विसेज को। पर यदि हमें अपनी डिवाइसेस को या सर्विस को अपने लोकल नेटवर्क से बाहर एक्सेस करना हो तो फिर हमें यहाँ पर कई सारी कॉन्फ़िगरेशन करनी पड़ती है। पर आज के वीडियो में मैं आपको एक ऐसा मेथड बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने किसी भी डिवाइस को कहीं पर भी एक्सेस कर सकते हैं। इस मेथड से आप अपने नेटवर्क की ही नहीं बल्कि अलग अलग नेटवर्क पर मौजूद devices को कनेक्ट कर सकते हैं, यानी कि आप अपना एक ग्लोबल एरिया नेटवर्क बना सकते हैं। कैसे, आइए जानते हैं इसके बारे में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनिल और आप सभी देख रहे हैं TechChip यूट्यूब चैनल। आज के वीडियो में मैं आपको Zerotier के बारे में बताऊंगा। Zerotier आपको virtual software defined network create करने की सर्विस प्रदान करता है, जिससे कि आप किसी भी डिवाइस को सिक्योरली कहीं पर भी कनेक्ट कर सकते हैं। Zerotier on premises, cloud, desktop या मोबाइल devices के बीच सुरक्षित नेटवर्क बनाता है, जिससे कि आप किसी भी डिवाइस पर दुनिया में कहीं भी टीम मेंबर्स को कनेक्ट कर सकते हैं। ये एक तरह से वी पी एन और सॉफ्टवेयर डिफाइंड वैन की क्षमताओं का कॉम्बिनेशन है, जिसे कई तरह से यूज़ किया जा सकता है, जैसे कि I T teams में, डेवलपमेंट ऑपरेशंस के अंदर, कोई प्रोडक्ट कंपनी के अंदर या इंडिविजुअल यूज़र यानी कि पर्सनल यूजेज में। और Zerotier सभी मेजर ओ एस पर रन हो सकता है, जैसे कि Windows, Mac, Android, iOS, Linux आदि। जैसे कि मैं आपको इसको एक डेमो के जरिए बताता हूँ कि ये कैसे काम करता है। मैं इसकी मदद से अपने Raspberry Pi फोर पर इंस्टॉल Kali Linux को अपने होम नेटवर्क से बाहर किसी दूसरी डिवाइस से कनेक्ट करूंगा। तो इसके लिए पहले हमें Zerotier पर एक नेटवर्क क्रिएट करना होगा। तो इसके लिए आप क्लिक कर दीजिए बिल्ड your network पर। जब आप इसको ओपन करेंगे तो पहले आपको यहाँ पर रजिस्टर करना होगा। आप यहाँ पर सिंपल इस फॉर्म को भर के रजिस्टर कर सकते हैं, या आप यहाँ पर गूगल, गिटहब या माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट की मदद से भी रजिस्टर कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर पहले से रजिस्टर किया हुआ है, तो यहाँ पर मैं लॉगिन कर लेता हूँ। ये देखिए, अभी हम यहाँ पर लॉगिन हो चुके हैं। जब आप यहाँ पर जैसे ही लॉगिन करेंगे तो आपको यहाँ पर क्रिएट नेटवर्क का बटन मिल जाएगा, जिसकी मदद से आप यहाँ पर एक software defined virtual network create कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पर एक नेटवर्क क्रिएट हो चुका है। तो आप यहाँ पर ऐसे कई मल्टीपल नेटवर्क क्रिएट कर पाएंगे अपने अलग अलग टास्क के लिए। तो आप यहाँ पर इस नेटवर्क से मल्टीपल devices को कनेक्ट कर सकते हैं। अब वो devices भले ही अलग अलग नेटवर्क पर मौजूद हों और वो कहीं पर भी मौजूद हों, तो आप यहाँ पर इस नेटवर्क को अपने हिसाब से सेटअप कर सकते हैं। जैसे कि आप इसका नाम क्या देना चाहते हैं वो आप नाम यहाँ पर सेट कर दीजिए। इसका डिस्क्रिप्शन क्या रखना चाहते हैं कि नेटवर्क किसके लिए है, वो सब आप यहाँ पर सेट कर पाएंगे। इसके अलावा आप यहाँ पर एक्सेस कंट्रोल कैसा रखना चाहते हैं, प्राइवेट या पब्लिक, वो आप यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। एडवांस के अंदर आप यहाँ पर राउटर्स को मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, अभी इस नेटवर्क से जो भी डिवाइस कनेक्ट होगी उसको इस I P range के हिसाब से I P assign होगी। या आप यहाँ पर मल्टीपल राउटर्स को भी ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आप यहाँ पर रेंज को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सिंपल से I P range को चेंज कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो इस तरह की आपको यहाँ पर कई सारी कॉन्फ़िगरेशंस मिल जाएंगी और आप इस नेटवर्क से जो भी डिवाइस कनेक्ट करेंगे वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगी। तो फिलहाल इससे यहाँ पर कोई भी डिवाइस कनेक्ट नहीं है। तो इससे यहाँ पर मैं पहले अपनी Raspberry Pi फोर पर इंस्टॉल Kali Linux को कनेक्ट करूँगा।
Kali Linux को Raspberry Pi पर कैसे इंस्टॉल करते हैं, इसके लिए मैंने कई वीडियोस बनाए हुए हैं, आप उन वीडियोस को चेक कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर मैक ओ एस रन हो रहा है, तो मैं अपने मैक ओ एस पर Kali Linux को एस एस एच के द्वारा कनेक्ट करूँगा। तो मैंने अपना टर्मिनल ओपन कर लिया है। इसके बाद मैं अपने Raspberry Pi को कनेक्ट कर लेता हूँ। तो इसके लिए मैंने कमांड लगा दिया है एस एस एच काली का यूज़र एट the rate और Raspberry Pi की I P. तो यहाँ पर इससे कनेक्ट हो जाएगा। इसको यहाँ पर मैंने यस कर दिया है और अपने यूज़र का पासवर्ड टाइप कर दिया है। और ये देखिए अभी यहाँ पर ये कनेक्ट हो चुका है। अब इसके बाद हम सबसे पहले Zerotier को इंस्टॉल करेंगे। तो इसके लिए आप Zerotier की वेबसाइट को ओपन कीजिए और क्लिक कर दीजिए डाउनलोड बटन पर। तो आपको यहाँ पर अलग अलग ओ एस के लिए डाउनलोड के ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि Windows, Mac O S, Android, I O S, Linux आदि। तो यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं लिनक्स का, तो मैंने क्लिक कर दिया लिनक्स पर। तो आपको यहाँ पर लिनक्स पर इंस्टॉल करने की कमांड मिल जाएगी। आप इस कमांड को यहाँ से कॉपी कीजिए और अपने टर्मिनल पर पेस्ट कर दीजिए। उसके बाद Zerotier Kali Linux पर इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें करीब दो से तीन मिनट लगेंगे। ये डिपेंड करेगा आपके इंटरनेट की स्पीड के ऊपर और आपके डिवाइस की परफॉर्मेंस के ऊपर। उसके बाद यहाँ पर Zerotier इंस्टॉल हो जाएगा। फिर हम यहाँ पर अपने वर्चुअल नेटवर्क से कनेक्ट हो पाएंगे। ये देखिए यहाँ पर Zerotier इंस्टॉल हो गया है और हमें अपनी डिवाइस का एड्रेस भी मिल गया है, जिसका कि यूज़ आप आगे कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपको मैन्युअली किसी डिवाइस को कनेक्ट करना हो तो ये एड्रेस वहाँ पर काम आ सकता है। तो फिलहाल हम यहाँ पर सबसे पहले Zerotier सर्विस को स्टार्ट करेंगे। तो इसके लिए कमांड लगाइए sudo service Zerotier one start. तो Kali Linux पर Zerotier स्टार्ट हो जाएगा। अभी हम यहाँ पर अपने वर्चुअल नेटवर्क से कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर कमांड लगाना होगा sudo Zerotier hyphen C L I, उसके बाद टाइप कीजिए ज्वाइन और आपके नेटवर्क की आईडी, जो हमने वहाँ पर नेटवर्क क्रिएट किया था तो वहाँ पर हमें एक आईडी मिली थी। आप इस आईडी को यहाँ से कॉपी कीजिए और यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। उसके बाद आप यहाँ पर इस नेटवर्क से ज्वाइन हो जाएंगे। ये देखिए अभी हम इससे यहाँ पर ज्वाइन हो चुके हैं। तो इससे आप यहाँ पर जैसे ही ज्वाइन होंगे तो आपके Zerotier network डैशबोर्ड पर ये डिवाइस शो हो जाएगी। मैं आपको दिखाता हूँ। इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना होगा या आप इसको रिफ्रेश कर दीजिए। और ये देखिए अभी यहाँ पर डिवाइस आ चुकी है। यहाँ पर हमारी डिवाइस का एड्रेस आ रहा है जो मैंने अभी आपको बताया था। आप उसके द्वारा इसकी पहचान कर सकते हैं कि यहाँ पर कौन सी डिवाइस कनेक्ट हुई है। तो अभी इसको यहाँ पर मैं अपने नेटवर्क से कनेक्ट कर देता हूँ। तो आप इसको यहाँ पर जैसे कनेक्ट करेंगे तो आपकी डिवाइस के लिए एक I P assign हो जाएगी, जो भी रेंज आपने सेलेक्ट की है उसके हिसाब से। मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने कमांड लगाया I F config. यहाँ पर एक और नेटवर्क इंटरफेस आ चुका है जो कि Zerotier का वर्चुअल नेटवर्क इंटरफेस है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर इसको एक I P assign हो चुकी है। ये I P आपको डैशबोर्ड पर भी शो हो जाएगी। ये देखिए यहाँ पर भी I P show हो रही है। तो अभी आपको यहाँ पर पूरा स्टेटस मिल जाएगा कि यहाँ पर कौन सी डिवाइस कनेक्ट है, उसकी कौन सी I P है, वो लास्ट सीन कब हुई थी, वो ऑनलाइन है या ऑफलाइन है, वहाँ पर Zerotier-one का कौन सा वर्जन इंस्टॉल है और उसकी फिजिकल I P क्या है, वो सब आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो इसकी सही तरह से पहचान के लिए आप यहाँ पर अपने हिसाब से कोई नाम और डिस्क्रिप्शन सेट कर सकते हैं कि ये डिवाइस कौन सी है और कौन से नेटवर्क पर मौजूद है।
वो आप यहाँ पर अपने हिसाब से सेट कर पाएंगे। तो मैंने यहाँ पर नेम और डिस्क्रिप्शन सेट कर दिया है। तो इस तरह से आप यहाँ पर मल्टीपल devices को कनेक्ट कर सकते हैं। अब वो भले ही अलग अलग नेटवर्क पर मौजूद हों, जब यहाँ पर मल्टीपल डिवाइस कनेक्ट हो जाएंगे तो आप एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस पर उसके द्वारा कनेक्ट कर पाएंगे। जैसे कि मैं आपको डेमो दिखाता हूँ। अभी मैं अपने विंडोज़ इलेवन सिस्टम पर आ गया हूँ जो कि एक अलग नेटवर्क से कनेक्ट है। तो अभी यहाँ पर मैं इसको भी Zerotier से कनेक्ट करूँगा। तो इसके लिए पहले हमें Zerotier-one को इंस्टॉल करना होगा। तो सिंपल से वही मेथड है, आप Zerotier की वेबसाइट ओपन कीजिए, डाउनलोड पर जाइए और अपना ओ एस चूज़ कीजिए कि आप कौन सा ओ एस यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ विंडोज़ का, तो मैंने क्लिक कर दिया विंडोज़ पर। तो उसके बाद यहाँ पर इसकी सेटअप फाइल डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर Zerotier one download हो रहा है। डाउनलोड होने के बाद आप इसको अपने सिस्टम पर इंस्टॉल कर लीजिए। ये देखिए ये डाउनलोड हो गया है। अभी यहाँ पर मैं सेटअप को रन करा देता हूँ। उसके बाद Zerotier one network मेरे सिस्टम पर इंस्टॉल हो जाएगा, जो कि एक वर्चुअल नेटवर्क क्रिएट करेगा। ये देखिए अभी यहाँ पर ये इंस्टॉल हो रहा है। जब यहाँ पर ये इंस्टॉल हो जाएगा तो आपको आपकी सिस्टम ट्रे पर Zerotier one का आइकन दिखाई दे जाएगा। अभी आप यहाँ पर इसकी मदद से अपने वर्चुअल नेटवर्क को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर इस डिवाइस का एड्रेस भी शो हो रहा है। तो अभी यहाँ पर मैं इससे अपने नेटवर्क से ज्वाइन हो जाता हूँ। तो मैंने क्लिक कर दिया ज्वाइन नेटवर्क पर। उसके बाद आप यहाँ पर अपने Zerotier की नेटवर्क की I D डाल दीजिए, जैसे कि हमने Kali Linux में डाली थी। उसके बाद क्लिक कर दीजिए ज्वाइन बटन पर, तो आप यहाँ पर इस नेटवर्क से ज्वाइन हो जाएंगे। ये देखिए अभी मेरा विंडोज़ इलेवन भी इस नेटवर्क से ज्वाइन हो गया है। आपको इसकी इन्फॉर्मेशन डैशबोर्ड पर भी मिल जाएगी। ये देखिए यहाँ पर ये डिवाइस शो हो रही है, यहाँ पर डिवाइस का एड्रेस आ रहा है, उसका स्टेटस आ रहा है, उसकी फिजिकल I P आ रही है। और आप चेक कर सकते हैं दोनों की फिजिकल I P अलग अलग है, यानी कि दोनों devices अलग अलग नेटवर्क पर मौजूद हैं, पर हम उनको Zerotier की मदद से एक ही नेटवर्क पर ला सकते हैं, जैसे कि आप देख ही रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर इस डिवाइस का नाम भी सेट कर दिया है, इसको एक I P भी असाइन हो चुकी है। तो अभी आप यहाँ पर इस विंडोज़ इलेवन से Raspberry Pi से कनेक्ट कर सकते हैं Zerotier की I P का यूज़ करके, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ। अभी मैंने विंडोज़ इलेवन पर पावर शेल को ओपन कर लिया है। अभी यहाँ पर हम कमांड लगाएंगे S S H Kali at the rate, और अभी हम यहाँ पर Kali Linux को जो Zerotier वाली I P assign हुई है वो I P हम यहाँ पर टाइप करेंगे। तो ये I P मैंने यहाँ पर सेट कर दिया है। उसके बाद एंटर प्रेस कीजिए तो आप यहाँ पर Zerotier की मदद से अपनी Kali Linux से कनेक्ट हो जाएंगे। और ये देखिए अभी यहाँ पर ये कनेक्ट हो रहा है। मैंने यहाँ पर यूजर का पासवर्ड डाल दिया है और आप देख सकते हैं ये यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। तो अभी आप यहाँ पर रिमोटली अपनी Kali Linux का यूज़ कर सकते हैं कहीं पर भी और किसी भी डिवाइस से। बस आपको उस डिवाइस को Zerotier Network से कनेक्ट करना होगा। आप यहाँ पर सी एल आई नहीं, इसको जी you I mode में भी कनेक्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पर कोई एक्स सर्वर या वी एन सी सर्वर का यूज़ करके अपनी Kali Linux से कनेक्ट हो सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने Kali Linux पर एक्स आर डी पी को इंस्टॉल कर दिया है और आप देख सकते हैं ये यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। इंस्टॉल होने के बाद हमें यहाँ पर x R D P service को स्टार्ट करना होगा। तो इसके लिए कमांड लगाइए sudo service X R D P start. उसके बाद यहाँ पर ये सर्विस स्टार्ट हो जाएगी। सर्विस स्टार्ट होने के बाद यहाँ पर मैं रूट यूजर का पासवर्ड भी सेट कर देता हूँ इससे कनेक्ट करने के लिए। तो मैंने कमांड लगा दिया है sudo passwd root. उसके बाद हम यहाँ पर रूट का पासवर्ड सेट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर अपने हिसाब से पासवर्ड सेट कर दिया है।
अभी हम यहाँ पर अपने Kali Linux से रिमोट डेस्कटॉप की मदद से भी कनेक्ट हो सकते हैं। Zerotier I P का यूज़ करके विंडोज़ पर आपको remote desktop connection pre install मिल जाता है, तो आपको उसको इंस्टॉल करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो मैंने यहाँ पर आर डी पी को ओपन कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आप अपने Kali Linux के I P को डालिए। उसके बाद यूज़र नेम सेट कीजिए, तो मैंने डाल दिया रूट। मैं यहाँ पर पासवर्ड को भी सेव कर देता हूँ ताकि मैं पासवर्ड को बार बार टाइप ना करना पड़े। तो इस चेक बॉक्स को मैंने टिक कर दिया है। उसके बाद हम क्लिक करेंगे कनेक्ट बटन पर और आप देख सकते हैं अभी यहाँ पर एक कनेक्ट हो रहा है। तो इसको आप यहाँ पर यस कर दीजिए। यस करने के बाद यहाँ पर ये आपके Kali Linux के रूट यूजर का पासवर्ड पूछेगा, तो जो भी आपने पासवर्ड सेट किया था वो आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए और ओके कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर Kali Linux G U I mode में ओपन हो जाएगी और आप देख सकते हैं ये यहाँ पर ओपन हो चुकी है। पर इसका यूज़ करने के लिए आपके पास दोनों जगह एक अच्छा इंटरनेट होना चाहिए, तभी यहाँ पर सही तरह से काम करेगा, नहीं तो ये काफ़ी स्लो वर्क करेगा। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं अपने Kali Linux को रिमोटली ही यूज़ कर पा रहा हूँ। तो इस तरह से आप यहाँ पर Zerotier का यूज़ कर सकते हैं, जो कि आपके काफ़ी काम आ सकता है और आपके काफ़ी काम को आसान बना सकता है। यदि मान लीजिए आपको अपनी डिवाइस को Zerotier Network से डिस्कनेक्ट करना है तो ये भी काफ़ी आसान है। विंडोज़ पर तो आप सीधे डिस्कनेक्ट कर दीजिए, और यदि आप इसका C L I version use कर रहे हैं तो उसके लिए कमांड लगाइए sudo zerotier hyphen C L I, उसके बाद टाइप कीजिए लीव और नेटवर्क की I D. उसके बाद ये डिवाइस इस नेटवर्क से डिस्कनेक्ट हो जाएगी। या आप इसको Zerotier Network से भी डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। आप इनको यहाँ से अनटिक कर दीजिए तो यहाँ पर ये डिस्कनेक्ट हो जाएगी, या आप इसको यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं तो ये डिवाइस आपके नेटवर्क से रिमूव हो जाएगी। इतना ही नहीं, यदि आप इस पूरे नेटवर्क को रिमूव करना चाहते हैं तो इसको भी आप डिलीट कर सकते हैं, तो यहाँ पर ये पूरा नेटवर्क ही डिलीट हो जाएगा। तो इस तरह से आप यहाँ पर Zerotier का यूज़ कर पाएंगे। तो बताइए दोस्तों, आज की ये जानकारी आपको कैसी लगी? यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इस तरह के वीडियोज़ आपके काम को काफ़ी आसान बना सकते हैं, आपके प्रॉब्लम्स को थोड़ा कम कर सकते हैं। तो वीडियोज़ को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और यदि आपका ethical hacking और cybersecurity में इंटरेस्ट है तो आप मेरे साइबर ट्यूब डॉट नेट और TechChip डॉट नेट वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। आपको वहाँ पर मेरे प्रैक्टिकली काफ़ी सारी वीडियोज़ मिलेंगी जहाँ से आपको उनके बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके जरूर रखिएगा ताकि हमें मेरी कोई भी नई वीडियो आए वो मिस ना हो पाए। तो अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, जल्दी ही मुलाकात होगी ऐसी किसी अन्य वीडियो के अंदर। तब तक के लिए नमस्कार।